दोस्तों, सरकार आए दिन कुछ ना कुछ योजना लेकर आती है। उनके बहुत सारे योजना के पीछे बहुत सारे लोग अपने रोजगार को भी बढ़ा लेते हैं। जैसे अभी के टाइम में प्लास्टिक को, सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन कर दिया गया है। इसके बाद दोस्तों जानते हैं किस चीज़ का क्रेज़ मार्केट में बढ़ने वाला है। एक ऐसी वस्तु है जिसके बिना हम मार्केटिंग कर ही नहीं सकते हैं, जिसको हम लोग झोला कहते हैं। कई प्रकार के झोले, कागज़ के झोले, कपड़े के झोले, जूट के झोले, उसी प्रकार नॉन वुवन बैग्स, बहुत प्रकार के झोले प्लास्टिक के बैन होने के बाद मार्केट में ट्रेंड कर रहे हैं। तो अभी अब आपको आवश्यकता है कि इसी प्रकार के बिजनेस में अपने को इनरोल कर लें। दोस्तों, अगर आज मैं आपको नॉन वुवन बैग की बात बताऊं तो डी कट, डब्लू कट झोले आप सस्ती कीमत पर उठा के मार्केट में अच्छे अच्छे प्राइस पे बेच सकते हैं। नॉन वुवन जो झोले होते हैं उसका उसका यूज़ तो प्लास्टिक बैन होने के पहले भी बहुत हो रहा था, और अब चूंकि प्लास्टिक बैन हो चुका है तो इसका यूज़ और ज़्यादा बढ़ने वाला है। कपड़े के दुकान में जाते हैं तो झोले के अंदर जो प्रिंटेड झोला होता है, बहुत सारे दुकानदार अपने दुकान का नाम उसको प्रिंट करा कर आपको देते हैं। क्या आप जानते हैं कि वो एक किलो झोले कितना में प्राप्त करते हैं? अगर आप इस बिज़नेस को शुरू करते हैं तो जीरो रुपये में इस व्यवसाय को शुरू कर सकते हैं। क्या आप इसके बारे में जानते हैं? मैं पूरी जानकारी आपको देता हूं। आपको जीरो रुपये लगाकर कारोबार को शुरू करना है। सबसे पहले तो आप जाइए अपने किसी नज़दीकी मैन्युफैक्चरर के पास। नज़दीक में आपके मैन्युफैक्चरर जो नॉन वुवन बैग बनाते होंगे हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएंगे, क्योंकि हर एक जगह पर इसकी इंडस्ट्री खुल चुकी है, सब लोग इसके व्यवसाय को शुरू कर चुके हैं। बहुत जल्द इसका उत्पादन कैसे होता है, कितनी की मशीन आती है, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल मैं ट्रेडिंग के ऊपर आपको बता रहा हूँ। तो जब आप मैन्युफैक्चरर के पास जाएंगे, वहाँ जाकर आपको मालूम पड़ेगा रेट क्या है, तो आप जानेंगे कि 140, 150, 160 यही रेट चल रहा है ए वन क्वालिटी के झोले का। डब्लू कट का रेट थोड़ा ज़्यादा होता है किलो के हिसाब से, क्योंकि एक किलो में वो झोले ज़्यादा चढ़ते हैं। जब आप वहाँ जाएंगे फैक्ट्री में तो वहाँ आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप सैंपल के लिए उनसे बोलिए कि हर एक साइज़ के झोले मुझे दो दो चार चार पीस दे दीजिए, दे देंगे, उसमें उनको कोई दिक्कत नहीं होता। अब दोस्तों आपको सैंपल को लेकर अपने मार्केट में आना है। मार्केट तो आपके पास होगा ही निश्चित आपके आसपास, तो वहाँ आपको जाना है। अगर आपके शहर, आपका शहर आपसे दूर है तो भी वहाँ आपको जाना है। जाना है दुकानदार से बात करने ही कि आपको इस प्रकार के झोले में अच्छी क्वालिटी के झोले आपको प्रोवाइड करूँगा। आप उनको रेट बताइए। आप अगर एक सौ चालीस रुपये के हिसाब से उठा रहे हैं, उनको कह दीजिए कि मैं आपको एक सौ सत्तर रुपये के हिसाब से एक किलो झोले दे दूंगा। जानते हैं वो मार्केट में किस प्राइस से उठा रहे हैं? दो सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से कम तो वो उठा ही नहीं रहे हैं। जबकि आप उनको एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी भी बोलिएगा तो वो आपसे ले लेंगे। आप चालीस रुपये मुनाफा भी प्रति के जी अगर आप उनसे बोल रहे हैं तो वो आपको निश्चित रूप से ऑर्डर लगाएंगे। आपको उनको कहना है कि आपको बस एडवांस पेमेंट करना है, ये मेरा एड्रेस है, सब कुछ आप उनको बताइए। बोलिए कि मेरा ऑफिस यहाँ पर है, ऑफिस के नाम पर एक अपने ही घर का आप एड्रेस वहाँ पर दे सकते हैं। दुकानदार आपको जब ऑर्डर देंगे तो वो, आप घूमिए मार्केट में, सैकड़ों दुकानें हैं, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ दुकानें हैं। किसी भी शहर, किसी भी मार्केट में आपको दो सौ से कम दुकान तो देखने को नहीं मिलेगा। आप जब वहाँ जाएंगे और एक दिन में मैं कहता हूँ आपको ज़्यादा ऑर्डर भी नहीं लेना है, टारगेट रखना है कि बीस दुकान का मिनिमम ऑर्डर आपको चाहिए। बीस दुकान से कम में आपका पेट नहीं भरने वाला है, ये सोचना है। जब तक बीस दुकान पूरा नहीं हो जाता है तब तक मैं आगे बढ़ूंगा नहीं, मैं घर लौट कर नहीं जाऊंगा। ऐसा सोचकर जब आप काम करेंगे, जब तक बीस पूरा नहीं हो जाए मेरा संकल्प पूरा नहीं होगा, तो निश्चित रूप से आप पूरा कर पाएंगे।
अभी 20 दुकानों से आपको ऑर्डर लेने हैं। कोई दुकानदार आपको 7 किलो का ऑर्डर देगा, कोई 1 किलो का देगा, कोई 6 किलो का देगा, कोई ज़्यादा का देगा, कम का देगा। मैं एवरेज मानता हूँ कि 5 किलो का ऑर्डर हर एक दुकानदार ने आपको दिए हैं। तो एक दिन में आपने 20 दुकान से 5-5 किलो के ऑर्डर लिए हैं, तो कितना ऑर्डर ले लिया आपने? 100 केजी का ऑर्डर आपने पूरा कर लिया है। अभी आप जब 100 किलो का जब ऑर्डर आपने ले लिया, आप फैक्ट्री वाले के पास जाएंगे और जो भी एडवांस आपने दुकानदार से प्राप्त की है, ऐसा तो नहीं है कि वो 100% आपको दे देंगे, फिर भी आप कोशिश कीजिए कि 40-50% का वो एडवांस पेमेंट आपको कर दें। तो आपको जाना है फैक्ट्री वाले के पास, या फिर अगर वो एडवांस पेमेंट नहीं करते हैं तो भी फैक्ट्री वाले के पास जाना है, उनको बोलना है कि मैं कारोबार करना चाहता हूँ, मेरे पास बहुत दुकानदार जुड़े हुए हैं, हाई पोटेंशियल है मेरे पास, मैं आपके प्रोडक्ट को निश्चित रूप से अच्छे मुनाफे पर निकाल सकता हूँ बाहर और अच्छी क्वांटिटी में बेच सकता हूँ। बस आपको शुरुआत में मुझे इतना माल आपको देना होगा, तकरीबन 100 किलो आप उनको बोल दीजिए मैं आपके ही शहर में सेल करने वाला हूँ। कोशिश कीजिए कि जहाँ उत्पादक है वहीं पर आप सेल करिए, क्योंकि जब आप बल्क में उठाते हैं तो आपको एक सौ चालीस रुपये पड़ता है। 1 किलो 2 किलो अगर आप उठाएंगे तो 140 का तो वो उत्पादक आपको देंगे ही नहीं, वो बोल देंगे अमूक ट्रेडर के पास जाइए, वो आपको दे देंगे। मतलब अगर मैं दुकानदार हूँ, रिटेल शॉप मैंने डाला है, और मैं अगर उत्पादक के पास जाऊँगा और उनसे बोलूँगा कि मुझे आप एक सौ चालीस रुपये में दे दीजिए, तो वो या तो 160, 70, 80, 90 बढ़ा कर ही देगा, या फिर वो बोल देगा किसी ट्रेडर के पास जाइए। अभी दोस्तों आपने क्या किया है कि आपने मैन्युफैक्चरर से 100 किलो प्रोडक्ट्स उठा लिए हैं और डायरी में आपने लिखा था कहाँ से कितना ऑर्डर आया था, वहाँ जाकर आप हर एक दुकान पर ऑर्डर सप्लाई कर दिए हैं। अभी आपने क्या कलेक्शन कर लिया, सारा कलेक्शन आपने कर लिया है। आपने अगर एक सौ अस्सी रुपये के हिसाब से बेचा है, चालीस रुपये मुनाफा कमाया है, तो 100 किलो बेचा है तो आपने चार हज़ार रुपये की कमाई करी है एक दिन में। दोस्तों जिस दिन आप मार्केट में निकलते हैं आपका आपकी साख बनती है, उसके बाद ही कारोबार आगे बढ़ता है। आपने चार हज़ार मुनाफे की सेलिंग करी है, चार हज़ार आपके हाथ में आ गया है, ऐसा कई बार नहीं होगा, ज़्यादा टाइम नहीं होगा। दुकानदार क्या बोलेंगे, चलिए इतना मैं पेमेंट कर देता हूँ, आप एक हफ्ते के बाद आकर पेमेंट लेकर जाइए। फिर भी मैं कहता हूँ चार हज़ार में दो हज़ार, पंद्रह सौ या एक हज़ार का कलेक्शन पहले दिन तो हंड्रेड परसेंट होगा। अभी आप वहाँ दुकान को अभी वहाँ कारोबार को और एक्सपेंड करेंगे, अलग मार्केट में जाएंगे। आप एक बार में दस बीस मार्केट को टारगेट कीजिए। आज इस मार्केट में, कल पाँच किलोमीटर दूर के मार्केट में, फिर बीस किलोमीटर दूर के मार्केट में, फिर पच्चीस किलोमीटर दूर के मार्केट में, अलग अलग जगह पर आप जाकर कारोबार को करेंगे। जिस प्राइस पर आप वहाँ ऑफ़र करने वाले हैं निश्चित रूप से वो आपसे अग्री करेंगे कि आप उनको माल सप्लाई करें। बीस रुपये, दस रुपये भी अगर आप सस्ती देते हैं, यानी नब्बे रुपये, एक सौ नब्बे रुपये के हिसाब से भी आप देते हैं, आपकी अर्निंग बहुत अच्छी होगी, क्योंकि वो दुकानदार ले लेंगे, क्योंकि दस रुपये की बचत भी बहुत होती है। झोले के बिना तो उनका कारोबार चलता ही नहीं है। प्रिंटिंग झोले का कारोबार अभी आप नहीं कीजिए, शुरुआत में आप सादा झोले का काम कीजिए, अलग अलग रंग में, लाल, पीला, हरा, ब्लू, वाइट, अलग काला भी है, साइज़ों में झोले की डीलिंग कीजिए, अलग अलग कलर में कीजिए, सादा का कीजिए, बाद में प्रिंटिंग में आप उतरिएगा। तो दोस्तों आप प्रतिदिन अढ़ाई तीन हज़ार रुपये तो आप बचा लेंगे, कोई शक नहीं है। किसी दिन आपका कारोबार है, कभी मार्केट में निकलने का मन किया तो गए, नहीं किया तो अपने घर में बैठे रहे। दोस्तों इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आप हर महीने तकरीबन साठ सत्तर हज़ार रुपये, अस्सी नब्बे हज़ार रुपये तो निश्चित रूप से कमाएंगे। अगर चार हज़ार कमा रहे हैं अगर एक दिन में, तो एक लाख तो आप क्रॉस कर चुके हैं। बिज़नेस हाई पोटेंशियल वाला है। इसका उत्पादन कैसे होता है जिसमें आपको ज़्यादा कमाई होती है, पूरी जानकारी मैं बहुत जल्दी लेकर आपको दूंगा। फिलहाल मैं ट्रेडिंग के बारे में आपको बता चुका हूँ। दोस्तों, इस बिज़नेस के बारे में और गहन रिसर्च आप कीजिए। मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिए। माई InfoRadix सर्च करने पर यूट्यूब पर जो लोगो दिख रहा है, वही जो InfoRadix का लोगो है वही आपको दिखाई देगा। उसके बाद आप उनको ज्वाइन कर लीजिए, बहुत जल्दी उससे भी आपको बेनिफिट मिलने वाला है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो पसंद आती हो लाइक करें। अपार शुभकामनाओं के साथ मिलता हूँ अगली वीडियो में। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।